जब व्यक्ति सर्दी से गर्मियों के मौसम में आता है, पानी पीना भूल जाता है, क्योंकि पिछले दो तीन महीने उसका शरीर अभ्यास नहीं होता उसको पानी पीने का, पानी की कम आवश्यकता पड़ती है तो शरीर को भी वैसा ही अभ्यास हो जाता है। लेकिन जब गर्मी शुरू होती है, धीरे धीरे मौसम बदलने लगता है, तो आपको अपने अभ्यास को बदलना चाहिए। यहाँ व्यक्ति गलती करता है, यहाँ व्यक्ति बीमार होने का जो बड़ा कारण मैंने देखा है, जो हमारे पास पेशेंट आते हैं, उसमें पानी न पीना एक बहुत बड़ा कारण, जिससे पित्त बढ़ने लगता है और पित्त जनित समस्याएं व्यक्ति को घेर लेती हैं, एसिडिटी और पाचन तंत्र उसका कमजोर पड़ने लगता है, जिस कारण से उसको कई तरह की बीमारियां उसको घेर लेती हैं। तो आपको गर्मियों के दिनों में जब सर्दी से गर्मियों में आते हो तो पानी अभ्यास करके पियो, प्यास नहीं है तो भी आप पानी पीने का अभ्यास बनाओ, ताकि आप गर्मियों से संबंधित जो बीमारियां हैं, डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम है, ऐसी समस्याओं से, एसिडिटी की समस्या ऐसी सब रोगों से आप बच सकें। तो पानी कम से कम व्यक्ति तीन से चार लीटर जरूर पानी पिए यदि आपका वजन सत्तर से अस्सी केजी है।